गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने इससे पहले वाली क्लास में डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड डीएनए की स्ट्रक्चर, उसकी पॉलीमॉर्फिज्म, वो कितने प्रकार का पाया जा सकता है, वो कैसे बना होता है, उसकी जो इकाई है न्यूक्लियोटाइड वो किस किस से मिलकर बनी हुई होती है, इन सब के बारे में हमने बात की थी। और उसी समय मैंने आपको बताया था कि जो न्यूक्लिक अम्ल है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है डीएनए और दूसरा कहलाता है आरएनए। एक डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड और दूसरा कहलाता है आरएनए, राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो आज की क्लास में हम बात करेंगे आरएनए के बारे में, राइबोन्यूक्लिक एसिड, इसकी स्ट्रक्चर और ये कितने प्रकार का पाया जाता है, इस बारे में हम आज बात करेंगे। आरएनए के न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड मैं आपको डीएनए के साथ लगभग बता चुकी हूँ, क्योंकि ये इसका न्यूक्लियोटाइड भी वही बेस और शुगर और फॉस्फोरिक एसिड का बना हुआ होता है। और आज जो है हम इसके जो और स्पेशल फीचर्स है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आरएनए जो है वो बेसिकली सिंगल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है। ये वैसे तो डीएनए से सिमिलर ही है, लेकिन फिर भी इनमें आ, कुछ एक अंतर पाए जाते हैं, कुछ मतलब इनकी फंक्शनिंग में और इसमें तो बहुत सारे अंतर पाए जाते हैं, पर स्ट्रक्चरली हम बात करें तो कुछ अलग है, उनके बारे में हम आज बात कर रहे हैं। तो ये आ, जो है डीएनए मॉलिक्यूल, जैसा हमने देखा था कि डबल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है, आरएनए उसके कंपेरिजन में छोटा मॉलिक्यूल है, शॉर्ट साइज का मॉलिक्यूल है और ये सिंगल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल की तरह पाया जाता है, सिंगल स्टैंडर्ड पाया जाता है नॉर्मल कंडीशंस में। आरएनए जो है सेल में कई तरह के रोल प्ले करता है, लेकिन उसमें से जो है का, कई काम फंक्शंस परफॉर्म करने में इसकी इंपॉर्टेंस है, लेकिन जो मेन काम जो है इसका हमारे जीवन में या सेल्स में इसका जो मेन फंक्शन है वो है प्रोटीन सिंथेसिस। ये प्रोटीन्स के सिंथेसिस के लिए इंपॉर्टेंट है और प्रक्रिया हम जानते हैं ट्रांसलेशन कहलाती है। तो प्रोटीन्स का बनना और उस प्रक्रिया का रेगुलेशन का जो काम है वो आरएनए मेनली हम लोगों की बॉडी में सेल्स में करता है। आरएनए जो है ये भी न्यूक्लियोटाइड्स का पॉलीमर है और इसके न्यूक्लियोटाइड भी राइबोस शुगर, फॉस्फेट और बेस जो कि एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन या यूरेसिल हो सकते हैं से बना हुआ होता है। मतलब डीएनए में थाइमिन पाया जाता है, उसकी जगह यहाँ पे यूरेसिल पाया जाता है। ये एक पॉलीमेरिक मॉलिक्यूल है जो कि कई तरह के बायोलॉजिकल रोल्स मतलब जीन्स से संबंधित बायोलॉजिकल फंक्शंस परफॉर्म करता है। जीन्स की कोडिंग, उनकी डीकोडिंग, उनका रेगुलेशन, उनका एक्सप्रेशन, उसका कंट्रोल करने का काम जो है वो आरएनए का है। ये कई तरह से उसमें हेल्प करता है। आरएनए डीएनए के द्वारा बनता है और इसमें खुद के डुप्लीकेशन की टेंडेंसी नहीं पाई जाती, वो करेक्टर इसका नहीं है। जैसे डीएनए अपनी कॉपी बना लेता है, वैसे आरएनए अपनी कॉपी नहीं बना पाता। ये डीएनए के द्वारा बनता है और केंद्रक के अंदर एक, एक संरचना पाई जाती है जो कहलाती है केंद्रिका, न्यूक्लियोलस। वहाँ पर आरएनए का सिंथेसिस होता है, वहाँ से साइटोप्लाज्म में आता है and depending on the work कि उसका क्या फंक्शन है, ये अपने टारगेट ऑर्गन पे, मतलब टारगेट पार्ट में वहाँ पे चला जाता है, स्पेशलाइज्ड रीजन में चला जाता है।
तो हम बात करें आरएनए की तो आरएनए जो है इसका भी बिल्डिंग ब्लॉक जो है डीएनए की तरह न्यूक्लियोटाइड ही है। और डिफरेंस क्या है कि एक तो इसमें पेंटोज शुगर जो पाई जाती है वो राइबोज शुगर पाई जाती है, डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शुगर पाई जाती है, यहाँ पे राइबोज शुगर पाई जाती है जो कि पाँच कार्बन की बनी हुई शुगर है। एक फॉस्फेट ग्रुप पाया जाता है और एक नाइट्रोजनस बेस पाया जाता है। चार तरह के नाइट्रोजनस बेस आरएनए में पाए जाते हैं, ए जी सी एंड you, जो कि आपस में जो मतलब इसमें बंधे हुए पाए जाते हैं न्यूक्लियोटाइड में, और adenine, uracil, cytosine and guanine. तो हम एडिनिन, साइटोसिन और ग्वानिन की बात तो कर चुके हैं डीएनए में। यूरेसिल जो है वो होता है टू फोर डाइऑक्सी पायरिमिडिन। अगर हम केमिकली उसको देखें तो टू फोर डाइऑक्सी पायरिमिडिन, यहाँ आपको डायग्राम में यूरेसिल दिखाई दे रहा है सेकंड पोजीशन पे और फोर्थ पोजीशन पे ऑक्सी ग्रुप लगा हुआ है that is, और पायरिमिडिन रिंग है, जनरल पायरिमिडिन रिंग है, तो टू फोर डाइऑक्सी पायरिमिडिन। तो इस तरह से चारों तरह के इसमें बेस पाए जाते हैं, साइटोसिन, ग्वानिन, एडेनिन और यूरेसिल। और सिंगल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है ये, एक सिंगल स्टैंड पाया जाता है जो वही शुगर और फॉस्फेट का बना हुआ हेलिक्स पाया जाता है और बीच में बेसिस लगे हुए पाए जाते हैं। तो इस प्रकार का मॉलिक्यूल आरएनए होता है। मेन फीचर्स अगर हम इसके देखें, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इसकी देखें तो लोकेशन अगर हम इसकी देखें तो यूकैरियोट्स में डी आरएनए जो है वो न्यूक्लियस में और साइटोप्लाज्म में दोनों जगह पाया जाता है। न्यूक्लियस में तो ये बनता है, वहाँ से ये जो है क्रोमोसोम का कंपोनेंट ये वहाँ हो सकता है और वहाँ से ये साइटोप्लाज्म में आता है जहाँ ये राइबोसोम्स के साथ पाया जाता है। लेकिन प्रोकैरियोटिक आरएनए जो है वो साइटोप्लाज्म में ही पाया जाता है। सिमिलरली अगर हम इसके सिंथेसिस को, संश्लेषण को देखें तो जैसे मैंने आपको कहा कि इसके लिए एक डीएनए टेम्पलेट रिक्वायर्ड होता है क्योंकि ये अपना सिंथेसिस खुद नहीं कर सकता, सेल्फ डुप्लीकेशन प्रॉपर्टी इसमें नहीं पाई जाती है। लेकिन कुछ वायरसेस में जैसे टीएमवी में और प्लांटागो वायरस आरएनए, यहाँ जो है आरएनए अपना सिंथेसिस स्वयं कर सकता है, अपना जैसा मॉलिक्यूल बना सकता है। साइज़ की अगर हम बात करें तो डीएनए के कंपैरिजन में काफ़ी छोटे साइज़ का होता है। डीएनए जहाँ 4.3 मिलियन तक न्यूक्लियोटाइड्स लंबे तक बने हुए होते हैं, वहीं अगर हम इसको देखें तो आरएनए लगभग 12000 न्यूक्लियोटाइड्स की संरचना है। तो डीएनए के कंपैरिजन में ये काफ़ी छोटी संरचना है। अब हम बात करते हैं कि डीएनए और आरएनए के बीच में बेसिक डिफरेंसेस, मेन डिफरेंसेस क्या है। तो जो भी हमने बात करी कि शुगर है वो आरएनए में राइबोज पाई जाती है, जबकि डीएनए में वो डीऑक्सीराइबोज शुगर पाई जाती है। RNA generally single stranded molecule है, सॉल्यूशंस में कहीं कहीं ये कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग के द्वारा डबल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल की तरह नजर आता है। डीएनए जो है जनरली डबल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है, लेकिन कहीं कहीं पर जैसे वायरसेस में ये सिंगल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल की तरह भी पाया जाता है। आरएनए में यूरेसिल पाया जाता है थायमीन के स्थान पर, थायमीन जो डीएनए में पाया जाता है उसके स्थान पर यहाँ पे यूरेसिल पाया जाता है। RNA is found inside and outside of the nucleus, दोनों जगह पाया जा सकता है। और डीएनए जो है वो generally only inside the nucleus पाया जाता है और उसके अलावा थोड़ा बहुत माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए जो है मैं आपको पहले बता चुकी हूँ वो माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। साइटोप्लाज्म में खुला डीएनए इस तरह से नहीं पाया जाता जैसे आरएनए पाया जाता है। तो ये बेसिक डिफरेंसेस डीएनए और आरएनए के बीच में हुए। यहाँ आप डायग्राम में देखिए कि किस तरह से इसमें डीऑक्सीराइबोज शुगर पाई जाती है। सेकेंड पोजीशन पे ओनली एच ग्रुप लगा हुआ है डीएनए में, जबकि आरएनए की जो शुगर है उसकी सेकेंड पोजीशन पर OH ग्रुप लगा हुआ होता है, राइबोज शुगर पाई जाती है। फिर इसमें पायरिमिडिन टी और सी है, प्यूरिन्स ए और जी हैं। वही यहाँ पे आरएनए में पायरिमिडिन्स जो है वो यूरेसिल और एडिनिन है और साइटोसिन, यूरेसिल और साइट, साइटोसिन है और प्यूरिन्स जो है वो एडिनिन और गुएनिन है। और ये आपको यहाँ दिखाई दे रहा है कि डीएनए जो है वो डबल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है, जबकि आरएनए जो है वो सिंगल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है। तो ये इनके बीच में बेसिक डिफरेंसेस जो है दोनों के बीच में बनते हैं। और अगर हम इनके स्ट्रक्चर को देखें, टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर को, तो वो इस तरह की नज़र आती है। ये इसके बेसिस है, ये सिंगल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है, जबकि ये डीएनए है, ये डबल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल है और ये इसके चारों बेसिस है। ये यहाँ पे एक पूरी कुंडली नुमा संरचना के रूप में दोनों हेलिक्स आपस में जुड़े हुए हैं। यहाँ पर ये आरएनए में एक सिंगल हेलिक्स के रूप में पाए जाते हैं, एक सिंगल स्ट्रैंड के रूप में पाए जाते हैं। अब हमारे सामने जो क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि इन तीनों में से सबसे मेन डिफरेंस कौन सा है, डीएनए और आरएनए का बेसिक डिफरेंस कौन सा है। अगर मैं आपको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप दे दूं और एक छोटा थ्रेड, एक छोटा स्ट्रैंड दे दूं और ये कहूं कि ये डीएनए है या आरएनए है, आइडेंटिफाई करके बताइए, तो आप किस बेस पे इसको आइडेंटिफाई करेंगे? तो आ, वैसे तो ये तीनों ही डिफरेंस है, लेकिन इनमें से मेनली जो सबसे बड़ा अंतर जो है वो कौन सा है? तो सबसे इम्पॉर्टेंट डिफरेंस जो आता है वो शुगर का डिफरेंस आता है, क्योंकि डीएनए डबल स्टैंडर्ड है, आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड है, ये एक अंतर हुआ। लेकिन हमने, मैंने ही खुद ये भी आपको बताया कि सॉल्यूशंस में जहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग हो जाती है, जो मैं आपको ट्रांसफर आरएनए की स्ट्रक्चर में पढ़ाऊंगी, वहाँ पे ये स्टेम और लूप के रूप में नज़र आता है, मतलब डबल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल की तरह नज़र आता है, एक छोटा पोर्शन इसका डबल स्टैंडर्ड दिखाई देता है। जबकि अगर मैं डीएनए की बात करूँ तो बेसिकली डबल स्टैंडर्ड है, पर वो वायरसेस में सिंगल स्टैंडर्ड मॉलिक्यूल की तरह भी पाया जाता है। तो ये जो डिफरेंस है ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा। हो सकता है मैं आपको वायरस वाला पोर्शन दे दूं और फिर पूछूं तो वो तो है तो डीएनए, लेकिन वो सिंगल स्टैंडर्ड आपको नज़र आएगा। इसी तरह का जो दूसरा डिफरेंस है, जो बेस वाला डिफरेंस है कि एक में यूरेसिल पाया जाता है और एक में थायमीन पाया जाता है, वो भी वैसे तो इंपॉर्टेंट है दोनों ही डिफरेंसेस, लेकिन मतलब कंपैरिजन में आपको बता रही हूँ तो, तो आप देखिए यहाँ डायग्राम में एक तरफ थायमीन दिखाई दे रहा है और एक तरफ यूरेसिल दिखाई दे रहा है। दोनों में सेकेंड और फोर्थ पोजीशन पर ऑक्सी ग्रुप है।
जो थाइमिन है उसमें एक मेथिल ग्रुप एक्स्ट्रा लगा हुआ है, सी एच टू ग्रुप जो है वो एक्स्ट्रा लगा हुआ है, जो कि यूरेसिल में नहीं है। और वही मैं फिर आपको रिपीट कर रही हूँ कि अभी मैं जब आपको आगे ट्रांसफ़र आरएनए का स्ट्रक्चर पढ़ाऊंगी तो उसमें कुछ मॉडिफाइड बेसिस के बारे में पढ़ाऊंगी, जो कि इन बेसिस से माइनर से अलग होते हैं, लेकिन वो इन जैसे से ही होते हैं, उनमें कुछ थोड़ा बहुत एड ऑन हो जाता है, कुछ एडिशनल होता है या कुछ निकल जाता है, या थोड़ी सी स्ट्रक्चर जो है उनकी वेरी करती है। तो उस आधार पे थाइमिन और यूरेसिल जो है वो आपस में एक दूसरे से जो है कन्वर्ट किए जा सकते हैं, इंटरचेंजेबल है, क्योंकि एक सी एच टू ग्रुप के साथ अगर है तो वो थाइमिन है और एक सी एच टू ग्रुप नहीं है तो वो यूरेसिल है। तो राइबोथाइमिडीन भी मतलब पाया जाता है, राइबो शुगर के साथ भी थाइमिडीन लगा हुआ पाया जाता है, जो कि यूरेसिल का मॉडिफाइड बेस है। तो उस कंडीशन में ये वाला अंतर भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं रह जाता। तो जो मेन डिफरेंस है वो कौन सा डिफरेंस है? शुगर का डिफरेंस है कि अगर राइबोज शुगर प्रेजेंट है तो मॉलिक्यूल आरएनए होगा, और अगर डीऑक्सीराइबोज शुगर प्रेजेंट है तो मॉलिक्यूल डीएनए होगा। तो जो तीनों डिफरेंस हमने यहाँ बात करी उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस जो बनता है वो शुगर का बनता है। कई बार इस प्रकार का क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं कि जस्टिफाई कीजिए कि इन तीनों में से सबसे इंपॉर्टेंट अंतर कौन सा है, इसलिए मैंने आपको ये सारी चीज़ें डिस्क्राइब की है। तो अब हम स्ट्रक्चर का आइडिया हमें हो चुका है, क्योंकि हम न्यूक्लियोसाइड्स और न्यूक्लियोटाइड्स आरएनए के पहले ही पढ़ चुके हैं। तो अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ आरएनए की, आरएनए के प्रकारों की। आरएनए को जो है जेनेटिक आरएनए और नॉन जेनेटिक आरएनए दो तरह से कंसीडर करते हैं। जेनेटिक आरएनए जहाँ पर कि ये जेनेटिक मटेरियल की तरह एक्ट करे, जैसे बैक्टीरियल वायरसेस, प्लांट वायरसेस, मतलब जहाँ डीएनए नहीं पाया जाता वायरसेस में, वहाँ पे ये जेनेटिक मटेरियल की तरह एक्ट करता है, तो वो उस स्थिति में तो ये कहलाता है जेनेटिक आरएनए। लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो नॉन जेनेटिक आरएनए है, क्योंकि उनके अलावा और सब जगह जहाँ डीएनए पाया जाता है वहाँ पे ये जेनेटिक मटेरियल की तरह एक्ट नहीं करता, वहाँ पर ये नॉन जेनेटिक आरएनए की फॉर्म में पाया जाता है। और उस नॉन जेनेटिक आरएनए की जो मेन फॉर्म्स है, पहला तो उसका जो मेन फंक्शन है वो प्रोटीन सिंथेसिस है, और उसकी जो मेन टाइप्स है या जो मेजर टाइप्स है वो तीन प्रकार की है, ribosomal RNA, transfer RNA and messenger RNA. तीन प्रकार के आरएनए पाए जाते हैं, मैसेंजर आरएनए या एमआरएनए, ट्रांसफर आरएनए या टीआरएनए एंड राइबोसोमल आरएनए या आरआरएनए। और they are non genetic RNA, ये नॉन जेनेटिक आरएनए है, they are connected with protein synthesis. तो सबसे पहले हम बात करेंगे मैसेंजर आरएनए की, एमआरएनए की। मतलब तीन मेन टाइप्स है मैसेंजर आरएनए। एक बार मैं थोड़ा सा बता दूं आपको, मैसेंजर आरएनए जो कि इस बात का मैसेज लेके जाता है कि प्रोटीन सिंथेसिस में किस प्रकार का प्रोटीन आएगा, जिस पे इस प्रकार की सीक्वेंस पाई जाती है जिसके अकॉर्डिंग अमीनो एसिड को आके लगना होता है, तो वो क्योंकि मैसेज ले जाने का काम कर रहा है इसलिए इसको कहते हैं मैसेंजर आरएनए। दूसरा होता है राइबोसोमल आरएनए, ये मेजर पार्ट राइबोसोम का बनाता है और जो है जहाँ पे बनने वाले, मतलब राइबोसोम क्यों इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रोटीन वहाँ पे बनने वाले हैं, वो प्रोटीन सिंथेसिस साइट है, तो उसका मेजर हिस्सा बनाने का काम करता है ये राइबोसोमल आरएनए। और तीसरा आरएनए है ट्रांसफर आरएनए, जो कि कोड के अकॉर्डिंग अमीनो एसिड को राइबोसोम पर ट्रांसफ़र करता है, उसका स्थानांतरण करने का काम करता है, वो कहलाता है ट्रांसफ़र आरएनए। तो तीनों आरएनए प्रोटीन सिंथेसिस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। मैसेंजर आरएनए मैसेज लेके आता है कि कौन से वाले अमीनो एसिड आना है। राइबोसोमल आरएनए राइबोसोम बनाने में हेल्प करता है जो कि प्रोटीन सिंथेसिस साइट है, और ट्रांसफ़र आरएनए अमीनो एसिड के ट्रांसफ़र का काम करता है। तो ये इस प्रकार से तीन प्रकार के मेन आरएनए जो है, मैसेंजर आरएनए, राइबोसोमल आरएनए और ट्रांसफ़र आरएनए जो सेल्स में पाए जाते हैं। अब हम उनको थोड़ा डिटेल में स्टडी करेंगे। मेरे ख्याल से आज इतना ही बहुत है, और कल की मैं अपनी क्लास में आपको आ, मतलब नेक्स्ट क्लास में जब भी मेरी क्लास होगी मैं आपको इनको डिटेल में तीनों आरएनए की स्ट्रक्चर और इनका जो फंक्शन है उसके बारे में हम बात करेंगे, मैसेंजर आरएनए, राइबोसोमल आरएनए और ट्रांसफ़र आरएनए। Thank you.